हाँ जी, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का chai aur Code में और हमारे सेकंड video के अंदर, जो कि है हमारा chai और python की प्लेलिस्ट। और इस video का हमारा जो टारगेट है वो है सिर्फ और सिर्फ 500 कमेंट्स। अच्छा, इस video में हम करेंगे क्या? सबसे पहले तो हम करेंगे सब्सक्राइब। हाँ जी, वो बहुत ज़रूरी है, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और फिर चलते हैं हम हमारी python की जर्नी पे। तो ये जो सेकंड video है हमारा, इसमें हम डायरेक्टली python पे कूदेंगे, installation देखेंगे, क्या-क्या ऑप्शंस हैं installation के, क्या-क्या ऑप्शंस हैं ऑनलाइन code लिखने के, और क्या बेहतर रहेगा अगर आप जस्ट python स्टार्ट कर रहे हैं तो। क्योंकि क्या है, मुझे ऐसा लगता है कि अगर हेलो वर्ल्ड एक प्रिंट हो जाता है ना, थोड़ा सा एक python का code लिख लेते हैं तो थोड़ा मन को सुकून मिलता है। और देखिए, मन को सुकून और कॉन्फिडेंस सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे ही मन को सुकून हो जाता है कि यार मैं लिख पा रहा हूँ code एक छोटा मोटा python का और वो काम भी कर रहा है, तो उसके बाद हम जब थ्योरेटिकल एक्सप्लेनेशन पे जाते हैं कि अच्छा चीज़ें क्या है, कैसे है, क्यों काम कर रही है, तो फिर बिहाइंड द सीन और उन सब में जाने में मज़ा आता है। वरना code ही नहीं चला, बिहाइंड द सीन पढ़ रहे हैं ये तो फिर थ्योरेटिकल हो जाता है, वो तो व्हाइट बोर्ड वाली पढ़ाई हो जाती है, उसमें मज़ा किसको आता है। तो चलिए चलते हैं, आपको लेके चलते हैं python के एक्सप्लोरेशन पे, क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल है मार्केट में, कैसे बेस्ट ऑप्शंस आपको चुनने हैं, कौन से फेज पे कौन से ऑप्शंस ज़्यादा सूटेबल होते हैं। अब याद रखिएगा, ये जो python हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे, ये कोर python है, यानी कि ये फाउंडेशनल python है। इसके बाद आप कोई भी जर्नी चूज करते हैं python की, वहाँ पे ये बेसिक्स आपके यही काम में आएंगे। अब चाहे आपकी जर्नी हो डेटा साइंस की तरफ कि आपको नमपाइज, पैंडाज, मैटप्लॉटलिब इस तरह की लाइब्रेरीज में जाना ज़्यादा पसंद है, या फिर हो सकता है आप इसको as a web development journey ले रहे हैं कि मुझे जैंगो करना है या फिर मुझे एपीआई बिल्डिंग करनी है, तो उन सब के बारे में हम, आ, सभी पे चलेंगे, लेकिन जर्नी आपकी यहीं से स्टार्ट होगी। तो चलिए सबसे पहले आपके साथ करते हैं स्क्रीन शेयर। तो ये आ गए हम python के ऊपर। अब देखिए, सबसे पहला और जो बेसिक चीज़ है आपको पता होनी चाहिए कि python मिलता है हमें python डॉट ऑर्ग पे। अब ये सबसे अच्छी बात है, जब हम कंपेयर करें किसी और लैंग्वेज से, स्पेशली JavaScript से, तो JavaScript को रन कराने के तो देखिए हज़ार तरीके हैं। आजकल तो python में भी बढ़ रहे हैं तरीके, बट उसमें बहुत ज़्यादा तरीके हैं। हमारे पास नोड तो है ही है, बट डीनो भी है, बन भी है, और ब्राउज़र के अंदर अलग तरह से रन होती है। python में ऐसा नहीं है। python को आप रन कहीं भी कराएं, बिहाइंड द सीन उसका जो कंपाइलर है जो उसको रन करता है सॉफ्टवेयर, उस code फाइल को इंटरप्रेट कर देता है कि आपका मशीन किस तरह से बिहेव करे, वो सारा का सारा काम आता यहीं से है। एक ही कम्युनिटी है जो उसको मेंटेन करती है और यहीं से सारा सब कुछ चलता है। अब इससे अच्छी चीज़ ये है कि आप चाहे python किसी भी प्लेटफॉर्म पे बिल्ड करें, रन करें, कुछ भी करें, हमें पता है कि उसका बिहेवियर कैसा होगा। तो लैंग्वेज का बिहेवियर चेंज नहीं होता है। ये JavaScript में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, वहाँ लैंग्वेज का बिहेवियर तक चेंज हो जाता है अगर आप ब्राउजर में रन कराएं या नोड पे रन कराएं। तो इसलिए इस लैंग्वेज को मैं कहता हूँ बड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड लैंग्वेज है, ऐसा होता है तो बस ऐसा ही होता है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ता इसमें। तो सबसे पहले तो आप python डॉट ऑर्ग पे आइए और आपको मिलेगा एक डाउनलोड का बड़ा सा बटन यहाँ पे। इसके अंदर आपको मिलेगा ये python।
अब इस बटन की खास बात यह है कि ऑटोमेटिकली आपका डिटेक्ट करता है कि ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है और आपको डाउनलोड अच्छा वाला ही देगा जो आपको चाहिए। अगर विंडोज़ पे हो तो डॉट ई एक्स देगा या एम एस I देगा, माइक्रोसॉफ्ट इंस्टॉलर, या फिर अगर मैक पे है तो डॉट पी के जी फाइल देगा कि पैकेज सीधा डाउनलोड कर लो। बट ऐसा नहीं है कि आप नहीं कर सकते कुछ और, आप चाहो तो view full list of download देख के और यहाँ से आप पूरा का पूरा डाउनलोड कर सकते हैं जो भी आपको चाहिए। कि मुझे तो विंडोज़ का चाहिए, मुझे मैक का चाहिए, जिसका भी चाहिए आपको सारे के सारे मिल जाते हैं यहाँ पे। हम ज़्यादातर क्या करते हैं कि हम चलेंगे डाउनलोड्स पे, वैसे तो आप विंडोज़ पे भी जा सकते हो, हम तो सिर्फ python वाला जो चाहिए। अच्छा, इसके बाद की कहानी एक्चुअली में आपको ज़्यादा ट्रबल होने की ज़रूरत नहीं है। python ना स्ट्रेट फॉरवर्ड इंस्टॉल होता है, तो इसके अंदर कोई ऐसे ट्यूटोरियल की आपको खास ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट नेक्स्ट I agree पे अगर आपको क्लिक करना आता है, आपने कभी भी कोई सॉफ्टवेयर अगर इंस्टॉल करा है तो आपने नेक्स्ट I agree ये सब क्लिक करा होगा, आप वहाँ से इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। अब खास ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आप विंडोज़ पे है तो आपके पास सिर्फ है python, लेकिन अगर आप मैक या लिनक्स पे है तो आपके पास ऑलरेडी python 2 भी है कई सिस्टम्स में, और python 3 आप इंस्टॉल कर रहे हैं। हम पूरा काम python 3 पे ही करने वाले हैं, लेकिन बस कमांड में एक थोड़ा सा डिफरेंस आएगा। हमारे जो विंडोज़ और मैक वाले फ्रेंड्स हैं वो लिखेंगे python 3, और जो हमारे जो विंडोज़ वाले फ्रेंड है वो लिखेंगे बस python, बस कोई खास डिफरेंस तो है नहीं। अब अगर आपके पास बेसिक I Q भी है तो इतना तो आप समझ ही सकते हो, और इस चैनल वाले तो ऑलमोस्ट सभी समझ जाएंगे, इस चैनल वालों की इतनी सी भी दिक्कत नहीं है। अब आपके लिए ओपन करते हैं एक टर्मिनल, इसको लेके आते हैं हम यहाँ पे। ये रहा हमारा टर्मिनल बड़ा सारा। आपके पास विंडोज़ में मेरा रिकमेंडेशन है आप गिट बैश यूज़ करिए अगर विंडोज़ पे है तो, क्योंकि विंडोज़ का जो बेसिक जो टर्मिनल आता है ना, जो कमांड प्रॉम्प्ट आता है <laughs> वो कुछ खास अच्छा नहीं है। तो या तो आप पावर शेल यूज़ करो अगर पावर शेल यूज़र हो तो, नहीं हो तो गिट बैश यूज़ करो। गिट बैश से क्या होगा, आ, वैसे गिट बैश अगर आपको नहीं पता है तो आप डाउनलोड कर सकते हो, आ, मैं आपको बता देता हूँ, ये भी इतना कुछ खास है नहीं। तो विंडोज़ के लिए गिट बैश आता है, और ये गिट बैश क्या करता है, आपको ऑलमोस्ट सारी लिनक्स जितनी जैसी कमांड्स वगैरह है वो सब आपको इंस्टॉल और यूज़ करने देता है। तो अभी हम चलते हैं वापस से। तो ये है हमारा टर्मिनल। अब क्या है, एक बार आपने डाउनलोड और इंस्टॉल कर लिया तो अब सबसे पहले आपको चेक करना है कि आपके पास python है क्या। अब ऑब्वियस सी बात है, मैं मैक पे हूँ तो मुझे python 3 लिखना पड़ेगा, आप विंडोज़ पे हो तो आप python लिखोगे, बेसिक सी बात है, बार बार इसको दोहराएंगे नहीं हम। और उसके बाद आप लिख सकते हो डैश डैश या फिर माइनस माइनस, वैसे तो डैश ही बोलते हैं, और लिख दो सीधा वर्जन। तो आपको पता लग जाएगा कि हमने जस्ट इंस्टॉल करा है python का 3.12.1, या इससे कोई आफ्टर वर्जन भी है तो उसमें कुछ ब्रेकिंग चेंजेस नहीं आते हैं। python ना बहुत ही ज़्यादा जाना जाता है अपनी स्टेबिलिटी के लिए, तो इसमें ऐसे ब्रेकिंग चेंजेस नहीं आते क्योंकि python का ना पास्ट रहा हुआ है। python जब python 2 से 3 पे माइग्रेट हुआ तो बहुत सारे ब्रेकिंग चेंजेस थे, तो इसलिए python कम्युनिटी पूरा ध्यान रखती है कि हमारे पास ऐसे कोई ब्रेकिंग चेंजेस ना आए कि जब हम python 3.2 पे जाएं या 3.13 पे जाएं तो ऐसे कोई ब्रेकिंग चेंजेस ना आए, बैकवर्ड कंपैटिबिलिटी हमेशा रहे, तो ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
तो यहाँ पे तो हो गई बात कि ठीक है python हमने इंस्टॉल इंस्टॉल कर लिया, लेकिन अब आप में से कई लोग आएंगे जो कहेंगे सर हमें तो इंस्टॉल नहीं करना, हमें तो ऑनलाइन ही देखना है। देखिए अगर आप सही में, सही मायने में अगर आप प्रोग्रामर बनना चाहते हैं ना, तो आपको देखिए प्रोग्रामिंग मशीन लगेगी, एक कंप्यूटर लगेगा जिसमें आपको python इंस्टॉल करना ही है और वहीं से आपको सारा कोड रन करना है। सिखाने को तो मैं आपको ऑनलाइन कंपाइलर्स वगैरह भी बताने वाला हूँ, लेकिन ये कुछ ऐसा ही हो जाएगा कि ये स्विमिंग सीख रहे हो और स्विमिंग पूल का ही एक्सेस नहीं है, तो स्विमिंग तो असली तो स्विमिंग पूल में ही सीखी जाती है, क्योंकि जब तक आप वो प्रॉब्लम्स फेस नहीं करोगे ना तब तक आप प्रोग्रामर नहीं बनोगे। खैर वो बात को जाने देते हैं। अगर आप सर्च करोगे ऑनलाइन python कंपाइलर, python का डिमांड और मार्केट साइज ना अपने आप में बहुत बड़ा है, तो आप देख सकते हो ऑलमोस्ट हर कोई अपने आप में एक python कंपाइलर ऑफर कर रहा है। ऑलमोस्ट हर कंपनी, हर ब्रांड, हर ट्यूटोरियल वेबसाइट, हर एडटेक सेक्टर अपने आप का python कंपाइलर आपको ऑफर करता है, क्योंकि बहुत ईजी होता है बनाना कंपेरेटिवली, तो आपको ये सब मिल जाता है। अब देखिए ऑनलाइन जी डी बी भी एक वेबसाइट है जहां आपको ये हेलो वर्ल्ड लिखने के लिए मिल जाता है, आप इनपुट वगैरह कहने को आप सारा काम यहाँ भी कर सकते हो, लेकिन वो प्रॉब्लम्स फेस नहीं करोगे आप। अगर प्रॉब्लम फेस नहीं करोगे तो प्रोग्रामर कैसे बनोगे? प्रोग्रामर का मेजर काम कोड लिखना नहीं, डिबगिंग होता है। चलिए, तो अब आपको कुछ ऑप्शंस इस तरह के भी मिलेंगे। अब कई लोग आपको इस पे भी इनवाइट करेंगे कि गूगल भी एक ऑफर करता है एक सर्विस जिसका नाम है गूगल कोलैब। आप यहाँ पे भी सारा कोड लिख सकते हो और ऑनलाइन ही गूगल के अकाउंट पे वगैरह पे सेव कर सकते हो। यहाँ पे भी हम आएंगे कि कब ये ज़रूरी है। अभी आपको ये नहीं लगेगा आ, क्योंकि ये थोड़ा सा लेटर ऑन स्टेज पे हम अगर इसको एक्सप्लोर करें तो आप इसका बेहतर यूज़ कर पाओगे, क्योंकि कुछ जो लाइब्रेरीज है डेटा साइंस वगैरह की, उनका आउटपुट देखना ना इतना ईजी नहीं होता है नॉर्मल अपने वी एस कोड वगैरह पे। तो ये जो गूगल कोलैब है, पूरा का पूरा जो नोटबुक आपको मिलती है, यहाँ पे इनके आउटपुट देखना काफ़ी आसान होता है। तो वहाँ पे जब हम उस फेज़ पे पहुँचेंगे तब हम इस पे चर्चा करेंगे। अभी आप चाहो तो कर सकते हो, आ, मेरा रिकमेंडेशन तो रहेगा कि कोर python इंस्टॉल करो, वी एस कोड के साथ चलो आप। अच्छा, इस तरह का दिखता है ये, कुछ नहीं करना होता आपको। जैसे यहाँ पे मैंने एक सेल लिया है, आपको बाय डिफ़ॉल्ट ये एम्प्टी मिलता है कुछ इस तरह से। आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे लिखना है बेसिकली प्रिंट, फिर लिखना है दो पेरेंथीसिस, पेरेंथीसिस के अंदर लगाने हैं दो डबल कोट्स और लिखना है सिर्फ चाय और कोड, चाय और कोड। ये लीजिए चाय और कोड या चाय और python. इस बटन पे क्लिक करेंगे तो आप सीधा ही उस कोड को रन कर पाएंगे। थोड़ा सा टाइम लगता है और उसके बाद ये रन हो जाता है। आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको ऑप्शंस मिलेंगे कि आप और भी सेल्स ऐड कर पाते हैं, क्योंकि ये जो कोलैब है ना, ये सारे के सारे नोटबुक्स ये दो फेजेस में चलते हैं, या तो आप अपना टेक्स्ट लिख लो या फिर आप अपना कोड लिख लो। तो कई लोगों को आसान लगता है कि हम अपने नोट्स वगैरह यहीं पे लिख लेते हैं और उसके बाद कोड भी सेल्स में आ जाते हैं, तो इंडिविजुअल सेल्स को रन कर लेते हैं। इन पे भी बात करेंगे, आगे जाके आएंगे। और इनफैक्ट आपको कई लोग ये भी रेकमेंड करते नजर आएंगे कि आप एनाकोंडा यूज़ करो। अब एनाकोंडा के दो वर्जन्स आते हैं एक्चुअली में, एक तो आपका फुल फ्लेजेड एनाकोंडा, एक मिनी conda. ये भी ऑलमोस्ट नोटबुक ही है, ऑलमोस्ट क्या नोटबुक ही है, और आपको काफ़ी चीज़ें इसके साथ में इंस्टॉल मिल जाती है। जैसे अगर आपको देखिए यहाँ पे भी ये लोग कहते हैं कि यूज़र फ्रेंडली है, लेकिन इन लाइब्रेरीज़ के लिए ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली है। तो आप अगर ये conda इंस्टॉल कर रहे हैं आप, तो आपको विजुअलाइजेशन, AI, यहाँ पे आप इन को ज़्यादा प्रेफर करते हो क्योंकि आपका आउटपुट साथ के साथ आता है, क्योंकि ये जो है रिसर्च ओरिएंटेड ज़्यादा वर्क रहता है कंपेयर टू अगर आप कोई जैंगो में कोड लिख रहा है तो इसमें नहीं लिखता हुआ नजर आएगा, या फिर कोई ए पी आईज बिल्ड कर रहा है तो इसमें नहीं लिखता हुआ नजर नहीं आएगा, वो वी एस कोड पे ही ज़्यादा आपको या फिर विम पे आपको ज़्यादा या नियो विम जो भी उसका एडिटर है उस पर ज़्यादा नज़र आएगा। तो ऐसा नहीं है कि इनके बिना आप coding नहीं सीख सकते, आपको एनाकोंडा ही चाहिए, मिनी conda ही चाहिए या फिर गूगल कोलैब या नोटबुक। ये सिर्फ और सिर्फ कोड लिखने के ज़रिए, जैसे हमारे पास नॉर्मल लैंग्वेजेस में होता है कि वी एस कोड है, सबलाइम टेक्स्ट है, नियो विम है, कहाँ पे कोड लिख रहे हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, क्या कोड लिख रहे हो उससे फ़र्क पड़ता है। तो हम इस पूरी सीरीज़ में जो यूज़ करने वाले हैं वो है अपना कोर python, हम इंस्टॉल करेंगे और उसके बाद हम जाएंगे वी एस कोड पे। ठीक है, तो हमारा पहला जो कोड एक्चुअली में हम लिखने वाले हैं वो वी एस कोड पे लिखने वाले हैं। ठीक है, तो इसको करते हैं मिनिमाइज और स्टार्ट करते हैं अपना वी एस कोड। तो वी एस कोड का एक विंडो ओपन करते हैं। ये लीजिए हमारा वी एस कोड। और बाय द वे काफ़ी लोग थीम पूछते रहते थे तो मैंने थीम पब्लिश कर दी है ये वाली। इस थीम का नाम है चाय थीम, तो आप सर्च कर लीजिएगा, एक्सटेंशन में आपको मिल जाएगी। ओके, अब आते हैं हमारे पास एक फ़ोल्डर, मैंने ऑलरेडी एक फ़ोल्डर बना लिया है जिसका नाम है हमारा चाय और python. ये मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया, एम्प्टी फोल्डर है। अब क्या है कि हम थोड़ा सा हेलो वर्ल्ड लिखेंगे और थोड़ा सा आपको परेशान भी करेंगे कि किस तरह से चीज़ें होती है। थोड़ा परेशान करना तो देखिए बनता है। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे कि सपोज़ करिए हम करते हैं सबसे पहले तो यहाँ पे एक फ़ोल्डर बनाते हैं नया और इसका नाम लिख देते हैं zero one basics, zero one underscore basics रखते हैं ताकि ईजिली हमें मिल जाए ये फोल्डर। ठीक है, अब इस फोल्डर के अंदर हम राइट क्लिक करके एक न्यू फाइल क्रिएट करते हैं और इस फाइल का नाम रखते हैं हम सिंपली, हम्म, क्या नाम रखें इसका, हेलो python रख दें। ठीक है जी, हेलो, ओके, हेलो चाय रख देते हैं। अच्छा, नेमिंग कन्वेंशन पे भी थोड़ी सी चर्चा कर लें, हम आगे करेंगे। आ, वैसे कई लोगों को आपने देखा होगा कैमल केसिंग पे, जैसे हेलो चाय उनको रखना है तो hello chai dot P Y इस तरह से। लेकिन क्योंकि python ना अपने आप में एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज ज़्यादा मानी जाती है, वैसे तो फुल फ्लेजेड काम कर सकती है लैंग्वेज, कोई दिक्कत नहीं है। आपको इस तरह से कन्वेंशन कैपिटल लेटर में कम दिखेगा, आपको ज़्यादातर लोग अंडरस्कोर यूज़ करते हुए नजर आएंगे, हेलो चाय, इस तरह के आपको ज़्यादा नेमिंग कन्वेंशन मिलता है। अब देखिए अपनी अपनी कम्युनिटी है, javascript की जैसे कम्युनिटी है, स्विफ्ट प्रोग्रामिंग की कम्युनिटी है, गोलैंग की है, ऐसे ही python की कम्युनिटी है जो कि अंडरस्कोर ज़्यादा प्रेफर करती है। ऐसा कुछ नहीं कि आप कुछ गलत कर रहे हैं कैपिटल लेटर्स लिख के या कैमल केसिंग लिख के, बस ये है आप फ्रेंडली रहिए, जो भी जैसा यूज़ करता है हम भी कर लेंगे वैसा ही। ओके, तो ये हो गई हमारी बेसिक की फाइल आ गई है डॉट पी वाई एक्सटेंशन के साथ। अभी आपको इस समय पे आपका जो वी एस कोड है ये पॉपअप देगा कि क्या मैं आपके लिए एक वी एस कोड का एक्सटेंशन python इंस्टॉल कर दूं, उसको यस क्लिक कर दीजिएगा। उससे होगा क्या कि अब आपको python के सजेशन मिलने लग जाएंगे। अगर नहीं है तो आप यहाँ पे एक्सटेंशन पे जाइए और python सर्च करके इंस्टॉल कर लीजिए इंटेलिसेंस, ताकि आपको सजेशन मिलने लग जाए। देखिए सजेशन अच्छे होते हैं और सबको ज़रूरत पड़ती है, तो आप भी ले ही लीजिए सजेशंस।
और जब सजेशंस आपके पास आ ही गए हैं तो अब चिंता वाली ऐसी कोई बात नहीं है। अच्छा, अब जब आपके पास सजेशंस आ गए हैं तो सबसे पहले हमने लिखा है यहाँ पे सिर्फ एक नई फाइल बनाई है जिसका एक्सटेंशन डॉट पी वाई है। इस पे भी हम चर्चा करेंगे, ये एक्सटेंशन क्या है, कैसे आते हैं, कैसे ही रिकॉग्नाइज होते हैं, ये सब भी हम करेंगे। ये बड़ा अच्छा थियोरेटिकल टॉपिक है। अब हम क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पे सबसे पहले हम एक बेसिक प्रिंट कराएंगे, फिर थोड़ा सा आपको इनडेप्थ लेके जाएंगे, थोड़ी सी जहाँ आपको परेशानी होगी, होनी चाहिए थोड़ी सी। तो, तो हम देखिए यहाँ पे प्रिंट सजेस्ट हुआ, हमने एक्सेप्ट कर लिया। वही पेरेंथीसिस, उसके अंदर हमने लिखा डबल कोट्स और लिखा हमने चाय और python. ठीक है जी, ये हमने लिखा चाय और python, सेव कर लीजिए। तो ये हो गया आपका फर्स्ट कोड। देखा, बिल्कुल ऑलमोस्ट इंग्लिश लिखने जैसा ही है। अब क्या करेगा ये, कुछ नहीं, प्रिंट कर देगा। तो प्रिंट करने में ऐसा कोई एक्साइटमेंट नहीं आता है कि अरे कुछ बड़ा कर दिया हमने, कुछ बड़ा नहीं करा है, एक लाइन प्रिंट कराई है चाय और python. दो तीन तरीके हैं इसको रन कराने के, आप चाहे तो यहाँ से भी रन करा सकते हैं अगर आपके पास ऑप्शन मिल रहा है तो, वरना आप इनबिल्ट टर्मिनल ओपन कर लीजिए, ये टर्मिनल है आपके पास ऊपर, और न्यू टर्मिनल क्लिक करके, या फिर कंट्रोल और टिल्डे, हाँ जो एस्केप की के नीचे है, इन दोनों को प्रेस कर सकते हो। अब मेरे पास जो है python है, ठीक है जी, और मेरे पास python 3 है, आपके पास शायद python ही होगा। अब इस फाइल को रन कराना है। मेरी जो फाइल है वो है ज़ीरो वन बेसिक्स के अंदर, और इस python का नाम, फाइल का नाम है हेलो। टैब यूज़ कर सकते हो आप ऑटो कंप्लीट के लिए बाय द वे। तो आप यहाँ पे हेलो चाय डॉट पी वाई, इसको मैं जैसे एंटर कराता हूँ तो चाय और python आ गया। कुछ एक्साइटिंग नहीं है, कुछ एक्साइटिंग नहीं है, <laughs> बड़ा ही बेसिक सा काम हमने किया है और कुछ ऐसा ज़्यादा बड़ा भी काम नहीं कर दिया है कि ओहो हो ये तो कभी रिपीट ही नहीं हो सकता। <laughs> बस एक हेलो वर्ल्ड प्रिंट करा और कुछ नहीं है। बट इससे क्या है, ये पता लग गया कि सिस्टम में चीज़ें अच्छे से इंस्टॉल है, सेफली इंस्टॉल है। अगर आपकी नहीं है तो Hitesh dot A I slash Discord पे जाइए और लोगों से हेल्प लीजिए। आ, हो सकता है आपका पाथ प्रॉपरली सेट ना हुआ हो या आपको री इंस्टॉल करना पड़े, हो सकता है कई बार सिस्टम रीस्टार्ट करना पड़े, अलग-अलग प्रॉब्लम्स होती है, तो प्लीज़ उसको सॉल्व करिए इस पॉइंट पे। ओके, अब चलते हैं हम थोड़ा सा जहाँ पे आपको शायद थोड़ी सी प्रॉब्लम हो, तकलीफ हो, कुछ इस तरह से। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, ये हेलो चाय तो हमने लिख दिया है, ठीक है जी। अब हम कुछ ऐसा कोड सिंटैक्स लिखेंगे जो कि ज़्यादा कुछ काम का नहीं होगा, लेकिन आपको शायद ज़्यादा समझ भी नहीं आएगा, बट उससे कुछ सवाल खड़े होंगे, सवाल खड़े होंगे तो उनके आंसर मिलेंगे। अब हम यहाँ पे लिखते हैं, देखिए डेफ, डेफ क्या होता है, डेफिनेशंस होती है। तो इसको मैं बोलता हूँ, सपोज करिए इसका नाम है डेफिनेशन का चाय, और इसके अंदर हमने लिखा पेरेंथीसिस, हाँ जी, इसके अंदर लिख देता हूँ, सपोज करिए एन लिख देता हूँ, ठीक है, कुछ भी लिख सकते हो आप इसके अंदर। और फिर मैं देता हूँ कोलन और एंटर। अब कोलन और एंटर देने के बाद क्या है, देखिए आपका जो कर्सर है ऑटोमेटिकली इंडेंट हो गया है। आपके वी एस कोड पे डिपेंड करता है कि वो इंडेंटेशन चार स्पेसेस का है कि दो स्पेसेस का है, बट जो भी है उसको कंसिस्टेंट रखिएगा, ठीक है जी। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद मुझे देना है ये प्रिंट स्टेटमेंट, ठीक है, ये प्रिंट स्टेटमेंट दिया मैंने। अब इस प्रिंट स्टेटमेंट के अंदर क्या करना है, प्रिंट मैंने कर दिया एन।
तो मैंने कुछ एन लिया, बेसिकली करा क्या है, एक फंक्शन डिफाइन करा है जिसका नाम चाय है, वो कुछ एन इनपुट लेता है, एन कुछ भी हो सकता है और उसको प्रिंट कर देता है, ठीक है। अब इसके बाद क्या करेंगे, हम एंटर करते हैं, एक और बार एंटर करते हैं और अब हम बैक स्पेस पे आ जाते हैं, ठीक है। इंडेंटेशन हमारा खत्म हो गया है। अब आप चाहो तो ना इसको प्रिंट करवा सकते हो कि जैसे अब मैं चाय बोल देता हूँ और सपोज करिए कि मैं यहाँ पे प्रिंट करवाना चाहता हूँ फोर, तो कुछ नहीं, वो फोर प्रिंट कर देगा, <laughs> बस इतना सा काम किया है। अब आप कहेंगे इसमें क्या बड़ा हो गया, ये तो बड़ा ही बेसिक सा था। हाँ जी बेसिक ही है, बेसिक पे ही चल रहे हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे चार लिखा, इसने चार प्रिंट कर दिया। अगर आप चार की जगह उसको कोई स्ट्रिंग देते, यानी कि डबल कोट्स के अंदर देते और उसको बोलते कि लेमन टी मेरी फेवरेट है, तो लेमन टी हमने दिया तो शायद वो लेमन टी प्रिंट कर देगा, ठीक है जी, हाँ जी लेमन टी प्रिंट कर देता है, ठीक है। अब देखिए, अब इंटरेस्टिंग जो सवाल खड़े होते हैं वो कैसे खड़े होते हैं कि हमने एक यहाँ पे फंक्शन बनाया बेसिक सा चाय और उसके अंदर लेमन टी दे दी और चाय अपना हो गया, ठीक है, अभी तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब गौर से इस फोल्डर को भी देखिए लेफ्ट साइड में, यहाँ पे आपके पास हेलो चाय और यही है बेसिक्स, ठीक है, इतना काम हो गया। अब मैं क्या चाहता हूँ, एक नई एक और फाइल बनाना, ठीक है। तो एक और हम फाइल यहाँ पे बनाते हैं, सॉरी यहाँ पे नहीं, इस बेसिक्स के अंदर ही बनाएंगे हम। तो इस बेसिक्स के अंदर इसका नाम रख देते हैं, चाय रख देते हैं इस बार, आ, चाय डॉट पी वाई, ठीक है। चाय से हमें थोड़ा प्रेम है तो चाय का नाम रखते जाएंगे हम यहाँ पे। तो हमने चाय का यहाँ पे नाम रखा। अब चाय का आपने नाम तो रख लिया, अब इसमें करना क्या चाहते हो, ये सबसे बड़ी बात है। तो मैं क्या चाहता हूँ कि ये जो मेथड लिखा है ना, इसको मैं इस फाइल के अंदर से प्रिंट करवाना चाहता हूँ। अच्छा, ये तो आप डायरेक्ट ही installation वाले video में इतना आगे पहुँच गए। हाँ जी, हम पहुँच जाते हैं। तो क्या करना है, उस फाइल से एक मेथड लेके आना है और उसको प्रिंट करवा देना है। अच्छा, ऐसा कर सकते हैं क्या? हाँ कर सकते हैं। कहाँ से लाना है? देखिए अब आपको लगेगा बिल्कुल इंग्लिश लिख रहे हैं। फ्रॉम कौन सी वाली फाइल से लाना है? ये हेलो वाली फाइल से, ये हेलो चाय डॉट पी वाई नहीं लिखते हैं अपन। आ, क्या लेके आओ, इंपोर्ट कर लो। क्या इंपोर्ट कर लो? चाय तो लिखा था उस मेथड का नाम, बस चाय इंपोर्ट कर ली। जैसे यहाँ पे रन कर रहे थे चाय, वैसे अब यहाँ पे भी रन कर सकते हो। ये लीजिए, ये हो गया चाय। अब इसको यहाँ पे कौन सी दें? जिंजर टी, अदरक वाली चाय भी काफ़ी पसंद है मुझे। अब क्या कर सकते हैं, इतनी देर तो हम फाइल रन कर रहे थे हेलो चाय डॉट पी वाई। अब हम क्या करेंगे, दूसरी फाइल प्रिंट करेंगे, रन करेंगे सॉरी python, और ये हमने दिया python थ्री, वही अपना जीरो वन बेसिक्स के अंदर चाय रन करानी है इस बार। अब गौर से देखिएगा, लेफ्ट साइड में हमारा जो ये फोल्डर है ना, यहाँ पे कुछ चेंजेस होने वाले हैं और यही एक्चुअली में सवाल खड़े करेंगे। ये हमने किया एंटर यहाँ पे, ठीक है। अब जैसे हमने एंटर किया अपना, ठीक है, बाकी तो रन हो ही गया जो भी होना ही था, चाय और python, लेमन टी और ये जिंजर टी, ठीक है। तो ये कैसे प्रिंट हुआ ये भी हम बात करेंगे इन पे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि जिंजर टी तो प्रिंट हो गया, ये नया फोल्डर कहाँ से आ गया और ये फोल्डर है क्या, ये करता क्या है? हम्म, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बातें हैं, यही वो बातें हैं जो एक्चुअली में हमें जाननी है। तो मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखाता हूँ।
तो देखिए हमारे पास एक नया फोल्डर आ गया है, अंडरस्कोर अंडरस्कोर, दिखता एक अंडरस्कोर है बट दो अंडरस्कोर है ये। उसके बाद है पाई कैश और फिर आपके पास दो अंडरस्कोर। तो ये इतना सब काम हो क्या गया? और ये फिर ये नाम इसका ऐसा क्यों है, hello underscore chai dot C python, अच्छा डैश थ्री वन टू, अच्छा थ्री वन टू क्या है, और ये डॉट PYC, ये सब क्या आ गया? ये तो installation का video था, इतना सब काम कैसे हो गया? तो देखिए यही बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं python के बारे में कि हमारे पास इतनी सारी चीज़ें हो जाती है और इतना सारी चीज़ों का हमें पढ़ना है। पर एक बात तो तय है कि अब आपको बेसिक्स आ चुका है कि python कैसे आपको सबसे पहले इंपोर्ट करवाना है, इंस्टॉल करना है, और ये सारी चीज़ें हम क्योंकि खुद के सिस्टम में कर रहे हैं इसीलिए हम इन चीज़ों को एक्सप्लोर कर पा रहे हैं। आप शायद डायरेक्टली एनाकोंडा में होते, मिनी conda में होते, गूगल कोलैब में होते, शायद हम इन सब चीज़ों के बारे में बात नहीं करते, और बात नहीं करते तो फाउंडेशन स्ट्रांग नहीं होता। तो फाउंडेशन स्ट्रांग करने के लिए हमने खुद के लोकल इंस्टॉल किया है ताकि हम चीज़ों को देख पाएँ कि क्या-क्या होता है एक्चुअली में जब python का Code रन होता है। सिर्फ दो फाइल्स में हमने ज़्यादा कुछ नहीं, हेलो हेलो ही प्रिंट करवाया है, लेकिन फिर भी इतने सवाल खड़े हो गए। तो इन सारे सवालों के जवाब जानने के लिए ही नेक्स्ट video आएगा, ठीक है। तो video का कमेंट टारगेट आपको दे ही दिया है ऑलरेडी, आप प्लीज़ कमेंट टारगेट पूरा करिएगा ताकि वीडियोस जल्दी जल्दी आए। अगर कमेंट टारगेट पूरे नहीं होंगे तो वीडियोस को पॉज करना पड़ेगा और कुछ दिन बाद उनको अपलोड करना पड़ेगा, क्योंकि फीडबैक से ही सारा काम होगा, ठीक है। तो चलिए उम्मीद करते हैं आपको video अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो इसको प्लीज़ प्लीज़ सब जगह फैला दीजिएगा। Chai aur python आपके लिए इसीलिए लेके आए क्योंकि आपने बहुत सपोर्ट दिखाया। बस आज के लिए इतना ही करते हैं और मिलते हैं आपसे अगले video के अंदर।